हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। के के किचन में आपका स्वागत है। आप सबको बकरा ईद मुबारक हो। आज हम muttonbiryani बनाने जा रहे हैं, वो भी सिंपल और आसान तरीके से बनने वाली है। आ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मेरा डेढ़ किलो गोश्त है, इसको मैंने नमक लगा के आधा घंटा पहला रखी थी। और इस ये मेरे बीस पंद्रह से बीस हरी मिर्ची है, अदरक है, तीन मीडियम साइज़ का अदरक मैं उसको बारीक कट करी हूँ। वह एक मुट्ठी मेरा धनिया है और पच बीस से पच्चीस कलियाँ लहसुन की है। ये मेरा पोटैटो मैंने हाफ फ्राई करके ली थी। biryani मेरा ये डेढ़ किलो में एक किलो चावल जाएगा, डेढ़ किलो गोश्त में। ये मेरा एक कटोरी पुदीना है। ये चार मीडियम साइज़ के टोमेटो है। ये मेरा एक कटोरी फ्राई किया हुआ अनियन है, प्याज। ये चिकन क्यूब है, ये आसानी से आपको किराना स्टोर पे मिल जाएगा। अगर ये नहीं है तो भी आप ऐसे भी बना सकते हैं। ये मेरा एक किलो के करीब प्याज है, इसको इस तरह से मैंने कट की हूँ। ये मेरा 200 ग्राम दही है। मेरा एक किलो चावल है, बासमती चावल ली हूँ मैंने biryani के। और ये फूड कलर है और ये साबुत खड़े मसाले हैं। ये मेरा पुलाव पत्ती है, आप नहीं है तो तेज़ पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दालचीनी, ये है हरी इलायची छः है, ये तीन टुकड़ा चक्री फूल, ये लवंग है पंद्रह से बीस, ये बीस से पच्चीस काली मिरी है, ब्लैक पेपर, ये ज़ीरा है दो चम्मच, साजीरा सॉरी, ये है तीन तेज़ पत्ता, ये बड़ी इलायची दो है, जावित्री का एक टुकड़ा, ये मेरा दो चम्मच है साजीरा और एक टुकड़ा मेरा जायफल का है। मसाले हम पीस लेंगे, सब मसाले धो के पीसे। इसमें ज़ीरा जाएगा, जावित्री का एक टुकड़ा, बड़ी इलायची का एक टुकड़ा, दालचीनी, लवा, हरी इलायची दो, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक चक्री फूल का टुकड़ा, छः से सात मेरे काली मिर्च जाएंगे इसके अंदर पीसने में। पाँच से छः मेरे लवंग जाएंगे इसके अंदर। और ये मेरा नटमग है, ये जायफल, इस मसाले को पीस लेंगे हम। अब हम गोश्त गलाने जा रहे हैं। गोश्त को मैंने पहले भी थोड़ा सा नमक लगा के रख दी थी मैरिनेट करने के लिए। अब थोड़ा डालेंगे हम। ये डेढ़ किलो गोश्त है मेरा। अब इसमें साबुत खड़े मसाले जाएंगे। एक तेज़पत्ता, चार से पाँच लवंग, चार से पाँच काली मिरी, एक चक्री फूल का टुकड़ा, दो हरी इलायची, दालचीनी और एक बड़ी इलायची। बड़ी इलायची को आप थोड़ा सा खोल के डालिएगा, उसका फ्लेवर उसके अंदर गोश्त में आ सके। इसको अच्छे से हिला के, पानी अपने को ज़्यादा नहीं डालना है, गोश्त में भी पानी छूट जाएगा तो अपने हिसाब से पानी डालिए। गोश्त का पानी अपने को बाहर निकलना नहीं चाहिए कुकर से। ये मेरी हल्दी जाएंगी इसके अंदर। ये जो तेल मैंने मैंने गोश्त गलने रख चुकी हूँ। अब साइड में मैं अपना बघार चालू करूँगी। ये मेरा ऑनियन फ्राई किया हुआ है, वही तेल मैं इस्तेमाल करूँगी। अब इसमें जाएंगे साबुत जो बचे हुए मसाले है ना, अपने को तीन हिस्से करने का है, जो मसाले खड़े मसाले जो अपन ले रहे हैं वो। अब एक हिस्सा इसके अंदर जाएगा। अब इस तरह से बना के देखिए एक बार, इंशाल्लाह आप सबको ज़रूर पसंद आएगा। प्याज को अच्छे से पूरा ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। इस तरह से पूरी तरह से ब्राउन हो चुका है। अब टमाटर टमाटो डालेंगे। देखिए कांदे का कैसा कलर आ चुका है। इस तरह से बनाएंगे तो ये ज़बरदस्त टेस्ट आएगा इसका।
टोमेटो गलने तक, नरम होने तक इसको फ्राई करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम जो पिसा हुआ हरा मसाला है, वो डालेंगे। इसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। इसमें जाएगा रेड चिली पाउडर, मैंने आपको बताना भूल गई थी। और ये हम डालेंगे पुदीना, पूरा भून लेंगे इसको अच्छी तरह। अब डालेंगे हल red chilli powder. Red chilli powder मेरे धनिया पाउडर भी मिला हुआ है, मैं चार चम्मच डालूँगी। अच्छे से भून लेंगे मसाले को पूरा तेल छूटने तक। कुछ लोग तो बाहर के रेडीमेड मसाले में biryani बनाते हैं, आप इस तरह से biryani बना के देखिए। ये चिकन क्यूब जाएगा इसके अंदर। अब दही जाएगा। ये मेरा गोश्त गल चुका है। मैंने चार सीटी लगा के दस मिनट तक कम आंच पे रखी थी गोश्त को। अब इसको गोश्त को अच्छे से हम भून लेंगे मसालों में। मेरा 98 परसेंट गोश्त गल चुका था। अभी मसाला भुना दम पे आ जाएंगे तो फिर पूरी तरह से गल जाएगा गोश्त। ये मेरा तला हुआ कान फ्राई कांदा है, इसको मैं आधा डालूंगी, आधा हम बाद में डालेंगे। ये बहुत जल्दी बन जाती है। और हम चावल कुकर में सेवेंटी फाइव परसेंट गला के लेंगे।
ये मेरा चार ग्लास चावल था तो मैंने इसके अंदर आठ ग्लास पानी जाता है चार ग्लास में तो मैंने डबल जाता है, जूना चावल रहेगा तो लेकिन मैंने इसमें अपने को छः गिलास पानी डालना है इसके अंदर। नमक, ये लवंग है, तीन लवंग डाले मैं इसके अंदर। कुछ साबुत खड़े मसाले जाएँगे, ये काली मिरी है, तीन से चार, ये चक्री फूल, बे लीव्स, ये ज़ीरा है वन टीस्पून, और ये मेरा घी है, ये मेरा देसी घी है। आप कोई भी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं या तो तेल भी डाल सकते हैं। और मैंने चा कुकर को लगा गैस पे रख चुकी हूँ, उसको एक सीटी निकालने निकालना है और अपने को गैस कंप्लीट बंद करना है और अपने को तुरंत खोल देना है एक सीटी होने के बाद। देख सकते हैं मेरा सेवेंटी फाइव परसेंट मेरा चावल गल चुका है। सिर्फ मैंने एक सीटी निकाली और उसको बंद कर दी थी। अब उस पर हम चावल फैला देंगे, इस तरह से पूरा चावल फैला देंगे। अब उसके ऊपर हम प्याज डालेंगे।